Hello everyone, welcome और welcome back to the channel Edutyee once again. So आज फोर्टीन अक्टूबर है। जितने भी BSc nursing स्टूडेंट हैं जिन्होंने भी UP BSc nursing first round counselling में पार्टिसिपेट किया है, तो आज आप लोगों का दो बजे से choice filling का प्रोसेस स्टार्ट होने वाला है। एंड जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ये काउंसलिंग सेक्शन में जब आप जाओगे तो यहाँ पे choice filling का जो ये ऑप्शन है, जब आप उस पर क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो आपका ये जो choice filling का लिंक है वो एक्टिवेट हो चुका है। और ऑल्दो ये कल ही एक्टिवेट हो चुका था, मैंने इस बारे में आप लोगों को पहले ही इन्फॉर्म कर दिया था, बट क्योंकि अभी तक सीट मैट्रिक्स रिलीज़ नहीं हुआ है, ये मे भी हो सकता है जब दो बजे आप लोग यहाँ पर अपना डिटेल्स फिल करके लॉगिन करोगे तब शायद आप लोगों के सामने जो भी colleges की लिस्ट है वो ओपन होके आएंगी, जहाँ पर आपको फिर उनमें से चूज़ करना होगा colleges. एंड हो सकता है उसी टाइम पर फिर आप लोगों की सीट मैट्रिक्स भी रिलीज़ की जाए। एंड क्योंकि अभी सीट मैट्रिक्स रिलीज़ नहीं हुआ है तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स परेशान हो रहे हैं choice filling को लेकर, that choice filling कैसे करना है, कौन से colleges चूज़ करना है, क्योंकि अभी तक सीट मैट्रिक्स भी नहीं आया, आप लोगों के सामने कोई गवर्नमेंट या private colleges कौन कौन से हैं उनकी लिस्ट भी नहीं आई है। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों से जो भी top government and private colleges हैं वो शेयर करूँगी जो एफिलिएटेड हैं ABVMU and KGMU से। एंड साथ ही साथ ये भी बताऊंगी दैट आप लोगों को कैसे अपना प्रेफरेंस ऑर्डर फिल करना है ताकि आप लोगों को अपना फाइनल डिसीजन लेने में थोड़ा सा आसानी हो, राइट। तो उसके लिए सबसे पहले डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया हुआ है जहां से सारे गवर्नमेंट एंड private colleges की लिस्ट आपको देखने को मिलेगी। तो सबसे पहले आपको डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक पर क्लिक करना है। देन फिर जब आप उस लिंक पर क्लिक करोगे तो आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा, UP BSc nursing colleges list 2022 for choice filling affiliated with ABVMU, right. तो आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है एंड जब आप नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पे देख सकते हैं आप government colleges and private colleges की लिस्ट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो सबसे पहले हम गवर्नमेंट colleges देखते हैं। तो गवर्नमेंट colleges की लिस्ट देखने के लिए आपको ये जो लिंक दिया हुआ है UP BSc nursing colleges list for 2022, इस पर क्लिक करना है। तब फिर आपके सामने ये पीडीएफ ओपन होगा जिसमें सारे गवर्नमेंट colleges मेंशन है UP BSc nursing government college. Okay, सबसे पहला जो आपका Top Government कॉलेज है यूपी का वो तो है आपका KGMU। देन फिर आ जाता है नंबर टू में आपका ABVMU। ये दोनों ही colleges लखनऊ में है, तो आपके ये नंबर वन और नंबर टू कॉलेज हो गए KGMU एंड दूसरा है ABVMU। फिर है आपका टॉप colleges में जो आता है यूपी के, वो है आपका आरएमएल लखनऊ यानी राम मनोहर लोहिया कॉलेज, ये एफिलिएटेड है ABVMU से, राइट। फिर आपका है नेक्स्ट कॉलेज जिम्स जो कि ग्रेटर नोएडा में सिचुएटेड है। देन आपका आ जाता है एसएन मेडिकल कॉलेज आगरा। फिर है आपका एसवीबीपी मेरठ। देन फिर है UPUMS Saifai Etawah. इसके बाद है आपका GSVM कानपुर। देन फिर है आपका महारानी लक्ष्मीबाई झांसी कॉलेज। ठीक है, तो सबसे पहले तो ये जो colleges हैं, ये जो मैंने ऊपर टॉप के colleges बताए हैं, ये आपके Top Government colleges में से आते हैं। जो बोलते हैं ना Top Government colleges, वो colleges आपके मैंने स्टार्टिंग में ही लिख दिए हैं। ये जो KGMU से लेके झांसी तक के हैं, ये Top Government colleges हैं। एंड इसके बाद और भी colleges हैं जिनमें से कुछ न्यू colleges भी हैं। तो उसमें से आपका कन्नौज का कॉलेज है, स्टेट मेडिकल नर्सिंग कॉलेज आपका कन्नौज, फिर प्रयागराज, देन अंबेडकर नगर, गोरखपुर, शाहजहाँपुर, अयोध्या, बांदा, बस्ती, फिर आजमगढ़, बदायूं, फिरोज़ाबाद। तो इस तरीके से ये जो भी मैंने नाम बताए ये सब आपके गवर्नमेंट colleges हैं। तो आप इनको अपने प्रेफरेंस ऑर्डर में चूज़ कर सकते हो जब आप choice filling करोगे। तो आपको कैसे अपना प्रेफरेंस ऑर्डर फिल करना है, सबसे पहली बात तो जिनके मार्क्स अच्छे हैं, जिनको लगता है कि उन्हें अच्छा गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है, तो नो डाउट आपको स्टार्टिंग में ये जो मैंने टॉप के colleges बताए हैं KGMU से लेके ये झांसी तक के, इनमें से आप कोई ना कोई colleges चूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो जिसका भी मार्क्स अच्छा है तो वो KGMU पहले टॉप पे ही रखेगा। एंड फिर आपका जो अगर कम मार्क्स है, यानी कि मान लीजिए आपका one thirty five plus marks है या वन थर्टी प्लस मार्क्स है, तो आपको आराम से गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा, राइट। तो आप स्टार्टिंग के जो four to five colleges fill करोगे अपने choice filling में, वो आपके गवर्नमेंट कॉलेज ही होंगे। तो इनमें से अगर आपका कोई कॉलेज वहाँ पर चॉइस में आता है ऑप्शन में, तो आप वो फिल करोगे। इसके बाद जो और न्यू न्यू colleges अभी ऐड हुए हैं नर्सिंग के गवर्नमेंट colleges, उनमें से अगर आप कोई कॉलेज चूज़ करना चाहते हो तो वो चूज़ करोगे। एंड एक बात और बता दूँ, यहाँ पे ये जो भी मैंने कॉलेज आप लोगों को मेंशन किए हैं, पूरा लिस्ट मेंशन किया है, ज़रूरी नहीं है कि ये सारे कॉलेज ही एफिलिएट हों आपके Abvmu से। जब आप choice filling करोगे तो वहाँ पे आपको ऑप्शंस आएंगे कुछ, ठीक है। तो वहाँ पर आपकी colleges की लिस्ट ओपन हो जाएगी। तो जो कॉलेज की लिस्ट आपकी ओपन होगी तो वहाँ पे जो जो colleges मेंशन होंगे वही कॉलेज आपके एफिलिएट होंगे Abvmu से। तो फिर आप वहाँ पर देखिएगा, फिर अपना डिसीजन लीजिएगा कि आपको कौन सा कॉलेज फिल करना चाहिए, फिर उसके अकॉर्डिंग आप अपना कॉलेज फिल कर लेना, ठीक है। एंड दूसरी चीज़ और, मान लीजिए आप कहीं के रहने वाले हो, फॉर एग्जांपल आप सैफई के रहने वाले हो, तो ऑब्वियस ही बात है आपका जो फर्स्ट प्रायोरिटी होगी वो सैफई इटावा का जो कॉलेज है वही आप फिल करोगे। तो आप जहाँ पर रहते हो उसके अकॉर्डिंग अपने आसपास के कॉलेज को फर्स्ट प्रायोरिटी में रखना। फॉर एग्जांपल कोई बच्चा है, उसका मार्क्स है 148 मार्क्स, राइट, एंड वो रहता है सैफई में, तो ऑब्वियस ही बात है वो सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी जो फिल करेगा अपनी choice filling में वो सैफई वाला कॉलेज फिल करेगा, ठीक। इसके बाद फिर वो जो भी कॉलेज फिल करना चाहे, फॉर एग्जांपल KGMU हो गया, देन उसका फिर RML हो गया, और भी जो न्यू मेडिकल colleges ओपन होंगे उनमें से वो कोई चूज़ करेगा। तो इस तरीके से फर्स्ट आप पहले five to six medical college जो होंगे वो आपके गवर्नमेंट आप फिल करोगे, देन फिर आप प्राइवेट भी फिल कर सकते हो, क्योंकि अनलिमिटेड choice filling है तो आप कितने भी कॉलेज फिल कर दो, बट जो आप टॉप फाइव और टॉप टेन colleges फिल करोगे उन्हीं में से आपको कोई ना कोई कॉलेज मिलेगा। तो जो भी आप टॉप फाइव या टॉप टेन कॉलेज फिल करना वो सोच समझ के फिल करना, और हो सके तो जहाँ आप रहते हो उसके आसपास का जो कॉलेज है अगर आपको वो मिल सकता है आपके मार्क्स के अकॉर्डिंग, तो उसको टॉप वन या टॉप टू की प्रायोरिटी में रखना, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपना प्रेफरेंस ऑर्डर डिसाइड करोगे। एक चीज़ और, अपना जो भी प्रायोरिटी डिसाइड करना, अपना जो भी प्रेफरेंस फिल करना choice filling के टाइम पे, वो खुद से करना, किसी और के भरोसे मत रहना, किसी और पर डिपेंड मत रहना, क्योंकि आपको अपना कॉलेज चूज़ करना है, ये आप पे डिपेंड करता है कि आप किस कॉलेज में जाना चाहते हो। तो अपने मार्क्स के अकॉर्डिंग जो आपको कॉलेज मिल सकता है और जो आपको ठीक लगता है या बेटर लगता है, आप उसे ही प्रायोरिटी में रखना, ठीक है। तो किसी और से अपना choice filling मत करवाना, हो सके तो खुद जाना, कैफ़े में भी जाते हैं तो अच्छे से ध्यान से अपना चॉइस फिल करना और साथ ही साथ चॉइस फिल करने के बाद वहाँ चॉइस लॉक का ऑप्शन होगा, उसको भी ज़रूर क्लिक करना, क्योंकि जैसा कि पहले भी नोटिस में आ चुका है, अगर आप फिल करते हो चॉइस और चॉइस लॉक नहीं करते हो तो उस केस में आपको कोई भी सीट अलॉट नहीं होगी किसी भी कॉलेज की, ठीक है। तो ये कुछ गवर्नमेंट कॉलेज थे जो मैंने आप लोगों से शेयर किए। बाकी आप लोग इसको देखना चाहते हैं तो जो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है वहाँ से आप डायरेक्ट इस पीडीएफ में पहुँच सकते हो और इस पीडीएफ को डाउनलोड भी कर सकते हैं। उसके बाद फिर यहाँ पे कुछ private colleges हैं। ये प्राइवेट कॉलेज में यहाँ पे मैंने टॉप फाइव प्राइवेट कॉलेज की लिंक दी है जो कि लखनऊ में सिचुएटेड है, तो आप यहाँ से ये लिंक ओपन कर सकते हो। So as you can see ये top five private BSc nursing college की लिस्ट आपकी ओपन हो जाएगी। ऑल्दो इस लिस्ट के बारे में मैंने पहले भी वीडियो बनाया हुआ है, बट जिन लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है, जिन्हें नहीं पता है कि कौन से टॉप फाइव private colleges हैं जो उन्हें फिल करना चाहिए, तो उनके लिए ये मैं बता रही हूँ फिर से दैट आपकी ये जो टॉप फाइव कॉलेज यहाँ पे मेंशन है, आप इनमें से प्रायोरिटी दे सकते हो अपने प्रेफरेंस ऑर्डर में जब आप private colleges चूज़ कर रहे होगे। बाकी वहाँ पे और भी जो न्यू colleges होंगे आप देख लेना अपने एरिया के अकॉर्डिंग, अगर आपको वहाँ कोई नया कॉलेज दिखता है और आपके एरिया में ही आता है वो कॉलेज, तो आप वो भी चूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे नंबर वन पे है Vivekanand college of nursing, number two है सहारा कॉलेज ऑफ नर्सिंग, फिर आपका Samarpan institute of nursing and paramedical sciences, then फिर Bora institute of allied health sciences, Fatima college of nursing जो कि गर्ल्स के लिए बहुत ही फेमस कॉलेज है, एंड आपका इसी तरह Sardar Patel college of nursing and और भी बहुत सारे colleges हैं जो प्राइवेट कॉलेज हैं एंड टॉप के colleges हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग उनको चूज़ कर सकते हो। बाकी जो टॉप फाइव में आते हैं वो मैंने आप लोगों को यहाँ पे शेयर कर दिए। रही फ़ीस की बात, तो देखो गवर्नमेंट की जो फ़ीस है वो आपकी तो पहले नोटिस में क्लियर हो गई है कि जो गवर्नमेंट की फ़ीस रहेगी वो आपकी रहेगी वही फोर्टी थाउजेंड समथिंग कुछ था, तो आप मान के चलो फोर्टी से फोर्टी फाइव थाउजेंड आप मान के चल सकते हो आपका फ़ीस रहेगी गवर्नमेंट कॉलेज की, राइट। मैक्सिमम फिफ्टी थाउजेंड चला जाएगा ज़्यादा से ज़्यादा। और रही बात private colleges की कितनी फ़ीस रहेगी, तो यहाँ पे जो मैंने top five private colleges आप लोगों से शेयर किए हैं तो इसमें हर colleges का डिटेल है, ये लिंक दिया हुआ है एक तरीके से, तो आप जिस भी कॉलेज का डिटेल चाहते हो आप उस पर लिंक पे क्लिक कर सकते हो। फॉर एग्जांपल मुझे विवेकानंद कॉलेज का पूरा डिटेल चाहिए, उसकी फ़ीस वगैरह स्ट्रक्चर क्या है, तो मैं इस पर क्लिक करूँगी। तो आप देख सकते हैं that Vivekanand college of nursing का जो रैंकिंग फ़ीस और फैसिलिटीज़ से रिलेटेड ये जो पोस्ट है ये ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप इसकी सारी डिटेल्स देख सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये कब इस्टेब्लिश हुआ, इसमें नंबर ऑफ़ सीट्स कितनी है, कॉलेज टाइप प्राइवेट है, और साथ ही साथ इसका fee structure जो कि आप लोगों को इंपॉर्टेंट था, आप जानना चाहते थे, ठीक। तो आपको इस तरह हर कॉलेज जो भी मैंने मेंशन किए हैं सबका fee structure देखने को मिल जाएगा।
And Vivekanand college of nursing facilities क्या क्या है वो भी यहाँ पर मेंशन है। तो इस तरीके से आपको थोड़ा अपना डिसाइड करने में प्रायोरिटी आसानी रहेगी कि आपको वो colleges चूज़ करने हैं या नहीं करने हैं। तो यही colleges आपको choice filling के टाइम में लिस्ट में देखने को भी मिलेंगी। बाकी और भी जो न्यू colleges हैं आप वो भी रीड कर लीजिएगा, उनमें से अगर आप कोई कॉलेज में जाना चाहते हो तो वो भी आप फिल कर देना। एंड इससे रिलेटेड अगर आप लोगों के कोई और भी डाउट है तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। बाकी अभी choice filling स्टार्ट नहीं हुई, Seat Matrix भी अभी रिलीज़ नहीं हुआ है। जैसे भी choice filling स्टार्ट हो जाती है, Seat Matrix रिलीज़ होता है, तो मैं आप लोगों को वीडियो और Telegram Channel के थ्रू इन्फॉर्म कर दूंगी। So make sure don't forget to subscribe my channel and also press the bell icon for more such update. Thanks for watching this video.